प्रदेश में कोरोना के पोजिटिव मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और सरकार के लिए ये गंभीर मुसिबत बनती जा रही है लेकिन लोग अब भी इसकी भयावता को समझ नहीं पा रहे हैं ऐसे में लोगों के बीच जागरूकता बढ़ाने की दिशा में कई पेंटर्स ने सडकों पर पेंटिंग बनाकर लोगों को कोरोना के प्रती जागरूक करने का एक अनुठा प्रियास किया है कोरोना का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है लेकिन इसी बीच सामाजिक जागरूकता और सोसल डिश्टेसिंग होना बहुत जरूरी है और इनी कुछ संदेशों को लेकर जेपूर की जो शड़के हैं उनमें कुछ ऐसे ही जो तस्वीरे हैं वो आप देख सकते हैं जिस तरह से जो कुछ पैंटर हैं कुछ कलाकार हैं वो इस तरह से जैपूर के जो शहर की जो शड़के हैं उन पर पैंटिंग करके लोगों को जागरूक करने का काम कर रहे हैं जिनको कहना है कि कोरोना से अगर बचना है तो घर में रहे सुरक्षित रहे इनी तमाम स्लोगों के साथ म जो यह लोग हैं वो जैपूर की जनता को जागरुक करने में लग रहे हैं जो दरसल बारतिक कलाकार संग जैपूर की ओर से यह पूरा पैंटिंग है वो करवाई जा रही है दरसल अजमेर रोड पर जो आप अगर कभी चलो तो ऐसी कुछ तस्विर आपको देखने में आ सकती है अजमेर रोड के सासा जैपूर के तमाम जो अन्य जो एरिया है वहां पर भी इसी तरह से पैंटिंग बना कर ये लोग जैपूर वाशियों को या परदेश वाशियों को जागरुक करने का संदेश दे रहे हम इनी से बात करेंगे किस तरह से इनकी संदेश देना चाहते ह अपने अपको भचना चाहिए है को घर में रहें डिन मैं 4-5 दासे करें और हमारी प्राइद के सबसे यह विंति है कि सब घर में अपने बच्चों को बाहर ना क्रूने दे िorie और अच्छी कोई बार खालतू काम से ना निकले जिस तरह से यह निवेदन कर रहे हैं सबी जनता का सबी जेपुर वाशियों का आप लगाता जिस तरह से इन्हों ने बताया कि जेपुर वाशियों से निवेदन कर रहे हैं कि घर में रहें सुरक्षित रहें ताकि मानवता को बचाया जा सके और कोरोना को हराया जा सके इनी इस तमाम स्लोगों के साथ ये जिफुर वास्यों को जागरूप कर रहे हैं जिफुर से केमरामेन विजेगिरी के साथ मेलो के सॉला एवन टीवी